दोस्तों आज की वीडियो में आपको ताहूंगी ब्लाउज की धौती सुल्दर बैक नेक्रियान कैसे बनाएं सबस्क्राइब किजी स्टिचिंग किलास चैनल बेल आइकोन दमाई लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो देखे यह मैंने ब्लाउज कटकर लिया है और अभी आपको साइज बता देती हूं दिखिए मैंने 11 इंच लिया है और यह हमारा 36 साइज का ब्लाउज है तो देखिए तैयार में 9 इंच आएगा और 2 इंच हमारा 9 इंच तैयार में अगा तो देखिए और 6 इंच मुट्डे 6.5 इंच और यह मैंने ब्लाउज लाइनिंग दोनों कटकर लिया है तो हम दो क्या करते हैं ब्लाउज को साइड में रगते हैं लाइनिंग पर डेजान ड्राउ कर लेता है कि सोल्डर से 2.5 इंच आप डीप अपने साइज के नुसार रख सकते हैं मैंने यह 2.5 इंच लेया है और जो हाफ इंच हमारा यह स्टिचिंग में चला जाएगा सोल्डर पर 11 इंच में नेक तैयार रहेगा और इस तरह से ड्रॉ कर लेता है हम क्या करेंगें उपार से फार्ष empezar रहा नीचे रहा नीचे से तो दthana डाय को जाएगा तो इस तरह से सागे और से से टाय लेता है जुआँ गाम का यह सेम डाऊडर में और कहना है इस कल्या ओआज़िवारा God स्टी डॉफ्ट तो रखके half inch का केंवास की चॉड़ाई कट कर लेते हैं नेक पट्टी निल लगाएंग कैंवास लगा के पलट देंगे इस तरह समेंने कैंवास कट ऊड़ा लिया है और रख लिया है और इसको कट कर देते हैं सेम ढाफ पर चोड़े हमको एक केन बास कट करनी है तो देखिए यह मैंने एक कपड़ा लिया है और इसका देखिए तू इंचिस की चोड़ा ही है और तू इंचिस की लंबा ही चाओ को लिया है और यह मैंने थर्मकॉल के बाल ली है अगर आपके पर थर्मकॉरा के बाल नहीं का लीए तोपह ईज memang का कटन से लन सबस्कों को इस तरह से में सट तरह करेंगे और ध्यागा लेंगे और यहां पर यहां पर पर से मैं सोफेन दाऊंगे तो देखिए यह इस तरह की बॉल बनागी है इसी तरह मैंने यह साथ बॉल बनाके रख लिए और अब यह आपको बताते हूं कैसे इसको प्रावज को नीचे सीधा रख लें और देखिए इसके उपर यह लाइनिंग रख लें जो में भी ड्राफ्ट किया है और देखिए जो हमने यह कैनवास कट किया है इसको रख लेंगे अब यह क्या करेंगे यहां से लेरके पूरा यहां से यहां तक इसको स्टिच कर देंगे एक ही साथ में और सेम इस साइड में जब दोनों साइड हमारे स्टिच लोंगे तो नेक को हम कट कर देंगे और इसको में पूरा और यहां तक मैंने स्टिच कर दिया तोनों साइड के पीस और अभी में दोनों को अलग कर देती हुआ तो दीखिए मैंने कट कर लिया है और अभी हम इसको पलट करते हैं कि यह मैंने स्टिच कर दिया है और पलट दिया है और भी स्टिच कर देता है इसको तो दीखिए मैंने दोरों साइड के पीसों को फिनिशिंग दे दिया है और दीखिए अभी जो हमने यह बॉल बनाई थे इनको अटेश करते हैं तो उसके लिए हम ले लेते हैं जो भ्लाउज का ए बहुंगए इस तरह से फूल कर लेते हैं पहले हम एक साइड में इस साइड में स्टिच कर लेता है और लेफ्ट साइड में जब बॉल लगाएंगे तो बॉल इसके अंदर इस तरह से सैट हो जाएंगे तो दिखिए पट्टी में यहां पर अटेच कर दी है अगर हम अभी यहां पर बॉल अटेच करते हैं तो जो हम ल सब्सक्राइब करें तो दिखिए मैंने एक साइड में लेस अटेच कर लिया है तूरा यहां से लेकि पूरा कमर तब और अभी हम क्या करते हैं जो बॉल है इनको हम पहले यहां पर इस्टेच कर देते हैं तो देखिए इस तरह से हम इस्टेच करेंगे कर देखिए मैंने वन लेस इस तरह से यहां से टेच कर दिया है वी दूसरी लाइन देने के लिए हम यहां पर हाफ इंच की मार्किंग कर देते हैं और देखिए यहां पर हमको हाफ इंच छोड़ देना है यहां से और टेप को इस तरह से क्योंस में रखेंगे इस तरह से और यहां से भी इस तरह से हाफ इंच यह कूल कलर का छोड़ते हुए यह लेस अटेच करेंगे तो देखिए यह लेस इस तरह से अटेच होगे यहां हम से ठाइंगे इस से हम नेगे आये हां कर दो यह घुनल ले लेंगे तो देखिए महँ बाखिंग की थी इस तरह से से तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर लुक आ रहा है तो आप इसासन तरीके से लेस्ट की सहता से सुंदर सी नेक्ट जान बना सकते हैं वीडियो को सेर करें लाइक करें चैनल सबस्क्राइब करें थेंक्यू